हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों आज हम class 12th के फिजिक्स के महत्वपूर्ण सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों हम लोग टॉपर सीरीज को कवर कर रहे थे, तो यह टॉपर सीरीज का पार्ट नंबर 5 है और 1 से 4 तक अगर आप नहीं देखे होंगे तो उसे आप जरूर ही देख लीजिएगा, या प्ले लिस्ट हम बना दिए हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं प्रत्येक वीडियो को टॉपर सीरीज का। तो यहाँ पे हम लोग 52 नंबर प्रश्न तक कवर कर चुके थे। तो यहाँ पे 53 नंबर प्रश्न आप देखेंगे कि गॉस के नियम को लिखे। ये भी प्रश्नोत्तर बहुत ही वीवीआई प्रश्न है दोस्तों कि गॉस का नियम आखिर होता क्या है। तो बहुत ही आसानी से लिखा गया है और आपको याद भी हो जाएगा कि किसी बंद पृष्ठ से होकर गुजरने वाला कुल विद्युतीय फ्लक्स का मान उस पृष्ठ से घेरे गए कुल आवेश के एक बटा एप्सिलॉन not गुना होता है और फाई ई बराबर हो जाएगा Q into one by epsilon naught, यानी कि एप्सिलॉन not जो होता है वह मुक्त आकाश की विद्युतशीलता होता है, याद रखिएगा। ये जो गणितीय मान यहाँ पे आप देख रहे होंगे, यहाँ से जो ऑब्जेक्टिव है वह 100% क्लियर हो जाता है, यानी कि ऑब्जेक्टिव के लिए एक अंक जो है यहाँ से आपका क्लियर हो जाएगा और सब्जेक्टिव के लिए तो 2 अंक तो है ही दोस्तों। तो बिल्कुल ही आसानी से यहाँ पे याद कर सकते हैं कि किसी बंद पृष्ठ से होकर गुजरने वाले कुल विद्युतीय फ्लक्स का मान उस पृष्ठ से घेरे गए कुल आवेश का एक बटा एप्सिलॉन not गुना होता है। बिल्कुल ही दोस्तों आसान भाषा में लिखा गया है और आपको 100% याद भी हो जाएगा। इस टॉपर सीरीज को अगर अच्छे से दोस्तों तैयारी कर लेते हैं तो आपसे यकीन मानिए अब एक भी प्रश्नोत्तर छूटने वाले नहीं है दोस्तों, ये 100% ये हमसे गारंटी ले लीजिए। प्रेरणिक प्रतिघात क्या है और इसका मात्रक तथा बीमा लिखें। तो सबसे पहले हम लोग प्रेरणिक प्रतिघात के बारे में जानेंगे, उसके बाद मात्रक जानेंगे। तो प्रतिवर्ती धारा परिपथ में जब कुंडली लगी रहती है तो उसके प्रतिरोध का प्रेरणिक प्रतिघात कहते हैं, यानी कि जो उसका प्रतिरोध होता है, जो प्रतिवर्ती धारा में जो परिपथ में जो कुंडली लगी रहती है उसका, उसी के प्रतिरोध को ही प्रेरणिक प्रतिघात कहते हैं। और इसका जो मात्रक होता है वह ओम होता है और इसका जो बीमीय सूत्र होता है एम एल स्क्वायर टी के पावर माइनस तीन ए के पावर माइनस टू होता है। बीमीय सूत्र और मात्रक जरूर ही याद रखेंगे दोस्तों, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है वह क्लियर हो जाता है बीमीय सूत्र और मात्रक से। तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा याद करने की प्रयास करेंगे और आपको 100% याद हो जाएगा अभी के अभी ही दोस्तों कि प्रतिवर्ती धारा परिपथ में जब कुंडली लगी रहती है तो उसके प्रतिरोध को ही प्रेरणिक प्रतिघात कहते हैं। और इसका जो मात्रक होता है वह ओम होता है और इसका जो बीमीय सूत्र होता है एम एल स्क्वायर टी के पावर माइनस तीन ए के पावर माइनस टू होता है, याद रखिएगा दोस्तों। अगर सेशन अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर ही कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन है टॉपर सीरीज। इस टॉपर सीरीज को तैयारी कर लेते हैं तो आपसे जो है एक भी प्रश्नोत्तर अब छूटने वाले नहीं हैं। और यहाँ पे है प्राथमिक इंद्रधनुष क्या होता है। इससे पहले जो सेशन था उसमें हम लोग द्वितीयक इंद्रधनुष देखे थे और इसमें हम लोग देखेंगे कि प्राथमिक इंद्रधनुष होता क्या है।
तो वैसा इंद्रधनुष जिसका निर्माण दो बार अपवर्तन तथा एक बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन के फलस्वरूप होता है, प्राथमिक इंद्रधनुष कहलाता है। और इसमें जो लाल रंग होता है वह ऊपर की तरफ और बैंगनी रंग जो होता है वह नीचे की तरफ होता है। तो देखिए इसको याद करने में थोड़ा सा एक ट्रिक लगाएंगे, तो ट्रिक नहीं, आपको ऐसे ही समझ में आ जाएगा। देखिए जो प्राथमिक इंद्रधनुष है इसमें दो बार अपवर्तन तो होता ही है, लेकिन एक बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, ठीक। और वहीं अगर द्वितीयक इंद्रधनुष कहा जाए तो दो बार अपवर्तन और दो बार जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। तो बिल्कुल ही आसानी से यहाँ पे हम लोग याद कर सकते हैं कि वैसा इंद्रधनुष जिसका निर्माण दो बार अपवर्तन तथा एक बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन के फलस्वरूप होता है, प्राथमिक इंद्रधनुष कहलाता है। इसमें जो लाल रंग होता है वह ऊपर की तरफ और बैंगनी रंग जो होता है वह नीचे की तरफ होता है। बिल्कुल ही दोस्तों आसानी से याद कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आप सभी को जो है ये प्रश्नोत्तर अच्छे से समझ में आ गया होगा और आपको याद भी हो गया होगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि प्रकाश वर्ष क्या है, और यहाँ देखिए ये जो है ये भी प्रश्नोत्तर बहुत ही आसान है, लेकिन ये क्वेश्चन हमारे बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं कि प्रकाश वर्ष आखिर होता क्या है। तो एक वर्ष में प्रकाश के द्वारा तय की गई कुल दूरी को ही प्रकाश वर्ष कहते हैं। और एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ गुने दस के पार सॉरी नौ दशमलव चार छः गुने दस के पार पंद्रह मीटर, या अगर किलोमीटर में घटाया जाए तो ये पंद्रह में से एक हज़ार से भाग देते हैं तो किलोमीटर में बदल जाता है, तो यहाँ पे तीन जीरो कट जाता है, यानी कि नौ दशमलव चार छः गुने दस के पार बारह किलोमीटर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग याद कर सकते हैं कि एक वर्ष में प्रकाश के द्वारा तय की गई कुल दूरी को ही प्रकाश वर्ष कहते हैं। और एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ दशमलव छः चार छः गुने दस के पार पंद्रह मीटर या नौ दशमलव चार छः गुने दस के पार बारह किलोमीटर होता है। और जो प्रकाश वर्ष होता है वह दूरी का सबसे बड़ा मात्रक होता है, ठीक है। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि प्रकाश के व्यतिकरण के लिए आवश्यक शर्तों को लिखें। तो इसे भी, भी हम लोग बहुत ही आसानी से जानेंगे। देखिए व्यतिकरण के लिए आवश्यक शर्त पूछा जाता है कि इसके आवर्तक आवश्यक जो है शर्त होते हैं उसके लिखे। लगभग दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, कि एक एक जो है व्यतिकरण के लिए, एक क्रांति कोण के लिए। तो यहाँ पे इसमें दो शर्तें पूछे जाता है, लगभग दो ही शर्त जो है इसे पूछे जाते हैं। तो इसमें हम लोग सबसे पहले जो लिखेंगे कि प्रकाश के व्यतिकरण के लिए निम्नलिखित शर्त हो, होते हैं। पहला है प्रकाश को कला संबंध के रूप में होना चाहिए, और दूसरा है कि प्रकाश स्रोत को संकरा यानी कि पतला होना चाहिए, और दोनों स्लिटों के बीच की जो, जो दूरी है वह कम होनी चाहिए, याद, याद रखिएगा, यानी कि कम होनी चाहिए। तो बिल्कुल ही दोस्तों याद कर सकते हैं आसानी से कि प्रकाश को कला संबंध के रूप में होना चाहिए और दूसरा का है प्रकाश स्रोत को संकरा यानी कि पतला होना चाहिए और दोनों स्लिटों की जो बीच की जो दूरी होती है वह कम होनी चाहिए। बिल्कुल ही दोस्तों आसानी से याद कर सकते हैं। और यहाँ पे बार बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि अर्धचालक से आप क्या समझते हैं, तो इसे भी हम लोग आसानी से याद करेंगे। देखिए दो पूछा जाता है, हम उस समय हम क्रांति कोण कह दे कह दिए थे, लेकिन क्रांति को नहीं, ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए शर्त पूछा जाता है। तो वैसा पदार्थ जिसकी चालकता जो है वह अचालकों और चालक के बीच होता है अर्धचालक कहलाता है, जैसे सिलिकॉन, जर्मेनियम। देखिए उदाहरण जरूर ही याद रखें दोस्तों, क्योंकि उदाहरण से जो है वह ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है क्लियर हो जाता है। उदाहरण हो गया आ, या मात्रक हो गया या बीमीय सूत्र हो गया, ठीक है। तो उदाहरण और बीमीय सूत्र और मात्रक जो ही उस पर ध्यान देखें। और अर्धचालक में हम लोग समझेंगे कि वैसा पदार्थ जिसकी चालकता चालक और अचालकों के बीच होता है अर्धचालक कहलाता है। बिल्कुल दोस्तों आसानी से लिखा गया है। जो भी पीडीएफ लिए हैं पीडीएफ से वो लोग याद कर चुके हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये सभी जो है पीडीएफ का ही प्रश्नोत्तर है। और यहाँ पे प्रश्न है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन के दो शर्तों को लिखें। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के दो शर्त जो है निम्नलिखित होते हैं। पहला है आपतन कोण का मान क्रांति कोण से बड़ा होता है, ठीक है, और बड़ा होना चाहिए और प्रकाश की किरण को सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाना चाहिए। बिल्कुल ही दोस्तों आसानी से हम लोग याद कर सकते हैं कि आपतन कोण का मान जो है क्रांति कोण से बड़ा होना चाहिए और प्रकाश की किरण को सघन माध्यम से विरल माध्यम में होना चाहिए। देखिए पीडीएफ अगर मान लीजिए आपको लेना हो भविष्य में, यानी कि अभी अगर आपको लेना है तो पीडीएफ आप ले सकते हैं, ठीक है। सतहत्तर एक सौ जीरो बीस सत्तर सात पर आपको पीडीएफ जो है आपको दे दिया जाएगा। मात्र आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ में जो है आपको तीन सब्जेक्ट दे दे दिया जाएगा, physics, chemistry, biology, subjective question, long question और शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आंसर की के साथ, ठीक है। सतहत्तर एक सौ जीरो बीस सत्तर सात पर। और यहाँ पे प्रश्न है कि क्रांति कोण और अपवर्तन अपवर्तनांक के बीच जो है संबंध स्थापित करें। तो बिल्कुल ही दोस्तों इसमें हम लोग आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। इस चित्र को आप बना लीजिएगा, ठीक है, अपने कॉपी पर बना लीजिएगा। और यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि माना कि दो माध्यम हवा और कांच है जिसका अपवर्तनांक जो है म्यू वन तथा म्यू टू है। यहाँ पे दो माध्यम है, एक विरल माध्यम है, एक सघन माध्यम है, जिसका अपवर्तनांक है म्यू वन तथा म्यू टू, जो कि हवा और कांच का है, ठीक है। और स्नेल के नियम के अनुसार हम लोग जानते हैं कि म्यू टू साइन आई बराबर हो जाएगा म्यू वन साइन नब्बे डिग्री। यहाँ पे नाइन्टी डिग्री हो, हो गया है, ये म्यू वन हो गया, ठीक है। और म्यू टू साइन आई ऐसे के ऐसे ही रहेगा और साइन नाइन्टी डिग्री का मान क्या होता है तो वन होता है। म्यू वन में अगर वन से गुना करेंगे तो वन हो जाएगा। और देखिए, और ये जो यहाँ पे साइन आई है ये अगर नीचे जाएगा तो mu one upon sine i हो जाएगा, ठीक है। और जो यहाँ पे म्यू वन है ये म्यू टू के नीचे आ जाएगा तो वन अपन साइन आई हो जाएगा, ठीक है। इतना हम लोग सिद्ध करते हैं तो दो अंक मिल जाता है पूर्णतः। तो उम्मीद करते हैं यहाँ पे इस प्रश्न में आपको थोड़ा सा भी डाउट नहीं हुआ होगा और आप पूर्णतः समझ गए होंगे। और यहाँ पे प्रश्न है कि रेडियो सक्रियता से आप क्या समझते हैं, नहीं रेडियो एक्टिविटी क्या है, ठीक है। तो बहुत ही आसानी से हम आपको बीच ये प्रश्नोत्तर लाए हैं और आपको हंड्रेड परसेंट याद भी करा करा देंगे इसी सेशन में ही। तो किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ से स्वतः विकिरण उत्सर्जन हो, होने की घटना को ही रेडियो सक्रियता कहते हैं। बिल्कुल ही दोस्तों आसानी से याद कर सकते हैं कि किसी रेडियो एक्टिव पदार्थों से स्वतः विकिरण उत्सर्जित होने की घटना को ही रेडियो सक्रियता कह-, कहते हैं। और यहाँ पे पूछ लिया जाता है कि लेजर की विशेषताओं को बताएं। बहुत ही आसानी से दोस्तों हम लोग इसकी विशेषता लिख सकते हैं। आप विशेषता में दो तीन भी लिखते हैं तो आपको पूर्णतः अंक मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले जो लिखेंगे कि लेजर की जो निम्नलिखित विशेषताएं होती है, ये, ये वाला जो शब्द है आपको जरूर ही लेना, लिखना चाहिए। और यह जो होता है यह एक वर्णी होती है, यह दिशात्मक होती है, यानी कि नहीं होता है कि हम लोग जब मेला जाते हैं तो लेजर लाइट खरीदते हैं, वो हम लोग कहीं कहीं बार देते हैं और लड़कों को तो क्या कहे वो लोग कुछ और ही जगह पर वो लेजर लाइट बारने लगते हैं, ठीक है। और तो यह दिशात्मक होता है, जिस मान लीजिए ये लेजर लाइट है और ये अगर इस यहाँ पे अगर लेजर लाइट बार तो ये दिशात्मक यानी कि दिशात्मक होता है, यानी कहने का अर्थ है दोस्तों ये एक ही दिशा में जो है यह लाइट बढ़ता है, यानी कि बहुत अधिक दूर दूरी तक ये जो है अपना प्रकाश जो है दिखाता है दोस्तों, पूर्णतः स्ट्रेट यानी कि सीधा, ठीक है। और यहाँ पे यह कठोर से कठोर धातुओं को पिघलाकर वाष्पीकृत कर देता है। बिल्कुल ही आसानी से दोस्तों समझ सकते हैं। यह उच्च काला प्रकाश पुंजों के रूप में प्राप्त होता है। दोस्तों अगर तीन भी लिखते हैं इसके विशेषता को तो आपको पूर्णतः अंक मिल जाएगा, ठीक है। तो यह एक प्रकार का एक वर्णी होता है, या दिशात्मक होता है, या कठोर से कठोर पद धातुओं को पिघलाकर वाष्पीकृत कर देता है और यह उच्च काला प्रकाश पुंजों के रूप में प्राप्त होता है। बिल्कुल ही दोस्तों आसानी से समझ सकते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि प्रकाश का वर्ण विक्षेपण से आप क्या समझते हैं। ये तो बहुत ही आसान सवाल है, लेकिन आसान सवाल ही आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो वो देखिए जो क्वेश्चन पूछा जाता है वही आपके बीच लाएंगे, यानी कि पूर्णतः आपको वी वी आई क्वेश्चन जो है आपको दिया जाएगा, ताकि उसी में से ही आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट वो आ जाए दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग बिल्कुल ही आसानी से समझेंगे कि प्रकाश के वर्ण विक्षेपण आखिर होता क्या है, या इसे समझने के लिए क्या हमको करना चाहिए।
तो जब श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म से होकर गुजरता है तो वह अपने अवयवी सात रंगों में विभक्त हो जाता है। तो इस घटना को ही प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। अगर शुद्ध शब्दों में अगर समझा जाए तो मान लीजिए ये प्रिज्म है, ठीक है, ये तो प्रिज्म है, इधर से एक प्रकाश की किरण तो जा ही रही है, लेकिन क्या होता है इस जब प्रिज्म के भीतर से जब गुजरती है तो यह अवयवी सात रंगों में यह विभक्त हो जाती है। तो इसी घटना को ही प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। तो यहाँ पे हम लोग आसानी से शब्दों में हम लोग समझने का प्रयास करेंगे कि जब श्वेत प्रकाश किसी तीक्ष्ण सॉरी जब श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म से होकर गुजरता है तो वह अपने अवयवी सात रंगों में विभक्त हो जाता है। तो इस घटना को ही प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। बिल्कुल ही दोस्तों आसानी भाषा में लिखा गया है और आपको पूर्णतः याद भी हो गया होगा, ठीक है। और अगर दोस्तों याद अगर हो रही है तो एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और अगर चैनल से अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके लिए जब इतना हम कर ही सकते हैं कि आपका रिजल्ट बेटर से बेटर हो, तो आप जो है अपने दोस्तों में जरूर शेयर करने का प्रयास कीजिएगा। नहीं होता है कुछ लोग क्या होता है कि एक स्टूडेंट थे हमारे, वो अपने दोस्तों में इसलिए नहीं शेयर करते थे कि क्योंकि उनका जो रिजल्ट है अच्छा हो जाए। ऐसा कभी नहीं होना चाहिए दोस्तों, दोस्तों के प्रति होना चाहिए, ठीक है, लेकिन कंपटीशन तो होना ही चाहिए दोस्तों दोस्तों के बीच में, क्योंकि अगर आप अधिक मेहनत करेंगे तो ही आपका रिजल्ट अधिक होगा। देखिए कंपटीशन तो होना ही चाहिए दोस्त दोस्त में, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप, आप जो है वीडियो को शेयर नहीं करेंगे कि ये कहीं अधिक पढ़ लेगा तो उन, उनका, उनका हमसे ज़्यादा रिजल्ट आ जाएगा। ज़्यादा इसलिए नहीं आ पाएगा क्योंकि आप उनसे अधिक मेहनत ही करेंगे। और मान लीजिए वो आठ घंटा मेहनत करता है तो आप दस घंटा मेहनत करेंगे तो उनसे ज़्यादा रिजल्ट आ सकता है। लेकिन ऐसा भावना नहीं रख, रखना चाहिए दोस्तों दोस्तों के प्रति, क्योंकि दोस्त ही जो है वह आपके भला, हमेशा भला ही चाहते हैं। तो आप जो है वीडियो को शेयर जरूर करने का प्रयास कीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे क्योंकि आप हमारे साथ हैं तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, आप साथ हैं तो हर एक चीज़ संभव है। तो आप अपना साथ जरूर बनाए रखिएगा, हम आपके साथ हंड्रेड परसेंट रहेंगे, ये हम गारंटी के साथ कर सकते हैं, यानी कि बोर्ड एग्जाम तक आपके साथ हम हमेशा के लिए रहेंगे। तो मान लीजिए आपको पीडीएफ लेना हो तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। वैसे हम लोग सेशन के माध्यम से तो कर, कर ही रहे हैं, तो पीडीएफ लेना हो तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, सतहत्तर एक सौ जीरो बीस सत्तर सात। चो कुंडली क्या होता है बिल्कुल ही आसानी से समझेंगे कि यह एक प्रकार का कुंडली है जिसकी सहायता से प्रतिवर्ती धारा को बिना ऊर्जा हानि के नियंत्रित किया जा सकता है। बिल्कुल ही दोस्तों आसानी से हम लोग याद कर सकते हैं कि यह चो कुंडली यह एक प्रकार की कुंडली होती है जिसकी सहायता से प्रतिवर्ती धारा को बिना ऊर्जा हानि के नियंत्रित किया जा सकता है, ठीक है। और यहाँ पे प्रश्न है कि तरंगाग्र आखिर होता क्या है, तो इसे भी हम लोग आसानी से समझेंगे।
तो देखिए तरंगाग्र में यानी कि वेव फ्रंट क्या होता है, तो किसी प्रकाश स्रोत के चारों ओर खींचा गया वह काल्पनिक पृष्ठ जिस पर माध्यम के कण जो है सामान्य कला में कंपन करता है, तो उस काल्पनिक पृष्ठ को ही तरंगाग्र कहते हैं। बहुत ही आसानी भाषा में लिखा गया है, हिंदी मीडियम के लिए बहुत ही की ऑफ सक्सेस का जो है या पीडीएफ है दोस्तों, हिंदी मीडियम के लिए, ठीक। तो यहाँ पे है हम लोग याद करेंगे बहुत ही आसानी से कि किसी प्रकाश स्रोत के चारों ओर खींचा गया वह काल्पनिक पृष्ठ जिस पर माध्यम के कण सामान्य कला में कंपन करता है, तो उस काल्पनिक पृष्ठ को ही तरंगाग्र कहते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि प्रकाश का ध्रुवण क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण ये सवाल है कि प्रकाश के ध्रुवण से आप क्या समझते हैं। तो जब प्रकाश तरंगें किसी माध्यम में एक साथ संचारित होती है तो तरंग संचालन की परितः सममित की कमी प्रदर्शित करती है, तो उसे ही प्रकाश का ध्रुवण कहते हैं। देखिए सममित का कमी ही प्रदर्शित करता है, उसी को ही हम लोग प्रकाश का ध्रुवण कहते हैं। तो यहाँ पे एक शब्द में अगर याद करने का प्रयास करें तो हम लोग याद कर सकते हैं अभी ही कि जब प्रकाश तरंगें किसी माध्यम से माध्यम में एक साथ संचारित होती है तो तरंग संचालन की परितः सममित की कमी प्रदर्शित करती है, तो उसी ही हम लोग प्रकाश का ध्रुवण कहते हैं। बहुत ही आसानी से दोस्तों याद कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये जो है सेशन आपको अच्छी लग रही होंगी, लग रही होंगी तो एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मान लीजिए आपको पीडीएफ लेना हो तो इस नंबर पर आप कॉन्टेक्ट कर सक-, कर सकते हैं, सतहत्तर इकसठ जीरो बीस सत्तर सात। आपको बहुत ही कम फीस में आपको पीडीएफ दे दिया जाएगा। फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी दो सब्जेक्ट लेंगे तो मात्र आपको अस्सी रुपये में दे दिया जाएगा, एक सब्जेक्ट लेंगे तो फोर्टी रुपीज़ में दे दिया जाएगा, तीन सब्जेक्ट लेंगे तो आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको सब्जेक्टिव लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट टाइप क्वेश्चन दे देंगे दोस्तों, बहुत ही कम फी में। तो उम्मीद करते हैं ये सेशन आपको अच्छी लगी होंगी, लगी होंगी तो एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर ले-, कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नई उम्मीदों के साथ। तो हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को जो है मजबूत करते रहिए। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद।